उस दिशा में काम करने के लिए मुझे लगता है प्रदान मंतरी ने ये पहल की है और इसको और आगे-बढ़ है प्जान मंतर ने रिस्क भी लिया है औह वहां का फोटो रिदूरी की आ सी अब्लक्ष दुप में गों रहे हैं रादर दिखा रहे हैं वाक कर रहे हैं लेकिन सारे लोगों को यह अंदाज़ा हो गया था झाय शायद नरेंद्र मोदी इसको दूसरा यह स्कीम लेकर के आ रहे ह है उसको इंडिया के तरफ लाने के लिए मोरने के लिए वो काम करना है तो ये भी मेरे ख्याल से उनके हक में जा रहा है एक इंपॉर्टन बात कहरे है जैसे दुबई है वह एक प्रकार से वहां टैक्स है बहुत कम है और काफी लिबरेज है अगर उस तरह का कोई पॉलिसी य इन वह नहीं था जब कि दुबई पर कहीं दुबई पर वह नहीं है और नहीं है के ल टूरीज में से ही उनकी एकॉनमी बढ़ी और क्योंकि वह एक प्रोग्रेसिव माइंड कर तो इन्वह प्रासे कि इंटरनेशनल सीटी दाया और इंटरनेशनल टेडिंग का वो सिस्टम बनाया तो सुबरत रॉय जैसे कि जब सिटी बना रहे थे यह दोसो सत्रे सिटी में मुझे याद है और तब सुबरत रॉय टरनेल एंटरनल ब्रदर्स जो दुनिया के सबसे बड़े मतलब रियल स्टेट के टैकॉन से वह बात कर रहे थे तो सोचते तो वह बड़ा थे काम तो जो आज रेल येश्टी की स्थीढ़ जैसे मैंने नागपूर में काहसने सिटी देखा है लगनो में नग्विधय बनाबती आप तही है लेकिन वह तो उन्हें पैसिपिक ने एक दिन डिसाइड किया पूरे USA की रोड बनाएंगे तो जो उनमें सबसे पावरफुल डारेक्टर था उसने रिजायन दे दिया रिजायन दे दिया कि भई यह जो है बहुत रिस्की प्रोजेक्ट है इतना पैसा चाहिए इतना पैसा लेकिन उसने एंडर्सन उसका नाम था जो फिल्में था उसने उस प्रोजेक्ट को कंटीन्यू किया और उसने करने के बाद में उस प्रोजेक्ट को लगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवगवग पहले तो उसने पूछे आप आई कैसे मजबूरी थी कोई अमेर का में आपके अलावा कोई ऐसा आजमी नहीं बचा जिसका पैसा इसमें नहीं लगा हूँ मैं सरकार है बोला चलो ठीक है लेकिन यह कैसे आपने सोच लिया कि आप मैं इसमें पैसा लगाओंगा वो इसलिए कि मैं जानता हूँ आप से ज्यादा इंटेलिजेंट आदमी इस दुनिया में नहीं है जिस समय आपने मना किया था तो समय 100% रिस्क दी इस समय 75 खाम हो चुक तो फिर उसने पैसा लगाया प्रजेक्ट पूरा हुआ तो इस उसने का जो पब्लिक फंक्शन हुआ जो सपनों को साकार करना चाहता है तो यहां दिक्तत क्या है और सुची कि इतनी बही बात है कि जिन इसकू रेजाइन करके बाहर गया जो डिरेक्टर वो फिर उसके पास जाता है और उसको रिक्वेस्ट करता है वो कहता है कि आप आये फिर वो टेक ओवर करता है और वो रिजाइन करके चला जाता है जो उनको बुनाने जाता है पमाल की बात है यहिमत की बात है वो कहता है कि मेरे को सक्सेस नहीं ड्रीम सक्सेस चाहिए तो उसने का भी इतिल माइ बिजनिस सक्सेस विए तो यहां प्रूंदर उसने सारा ने नीचे से उस लेविल तक तो उसने पहुचा दिया लेकिन एंडर्सन को वो दूसरा जो डिरेक्टर था वो ने तो आप जो यहां पर पहुचने के बाद में जो 270 का ड्रीम था उस ड्रीम को पैदा करने के लिए कोई बिजनरी चाहिए था वो बिजनरी जो है जो उनको निकाल सकता उसको निकाल सकता यह सरकार इतनी बिजनरी होती होती है कि वह ठीक है अभी भी नेसनलाइजेशन करें उनका 270 का गटकरी जैसे आदमी को इंचार्ज बना दे सारा भी ले ले और रियल्टी दे दे तो हो सकता है क्योंकि दो कंपनियों को दो सहरों को मैं जानता हूं जो दो आदमियों के बिजन से बना एक नोडा संज श्राइबर के देcco नोडा संज्ढादी के डृम नौडा संज्य गांदी के डृम से यह और मारुती दो चीन संज्दी का ड्रीम तो यहां पर क्या है की तरकार को आज जैसे आधानी है तो इसको एक ऐसा सिटी बनाना चाहते थे जो की दिल्ली के पास और एक बढ़िया सिटी तो यह आपकी राय क्या है कि सरकार इसको टेक ओवर कर ले पूरे को सरकार अगर देखे तो सरकार ने अभी जो है डी प्राइवेट एजिसन कर रही है लेकिन दोना चीछा में जारूरी है नितिन गटकरी जी को जैसे हमने उनको विकास पुरुस कहा जाता है और उनकी जैसे बातमें सुनते हैं कि उनके पास बीजन भी है तो ये करने के बाद में नहीं वह रहे सरकार का लेकिन उसके लिए special ministry बना के नेशनलाइज़ाइशन के लिए जैसे पहले नेशनलाइज़ाइशन किया था करने कैसे देगा यह दूसरा क्या नेशनलाइज़ाइशन के लिए खर्ण करने के बजा है अधर उनको कोई इंपिटस देना सुरू करते। तो उसको भो नेस्मिलाइज कर सकती है दुरुब जी आपसे तु घंटों बातचीत करना पड़ेगा इसलिए मैं सहारा के निवेश्कों और दर्शकों से ये कहूँगा कि दुरुब जी से कल हम फिर बात जारी रखेंगे कि कैसे सहारा और प्रबंधन दोनों मिल करके इस काम को अंजाम तक पहुँचा सकती है और निवेश्कों का पैसा वापस आ सकता है और सहारा कंपनी में भी एक नया एक confidence बिल्ड किया जा सकता है और नये confidence से सहारा कंपनी रिवाइब कर सकती है सरकार के सहयोग से या पूर्णतर सरकारी बन करके जो भी तरीका हो सकता है जिसमें सबका hit protect हो सहारा कंपनी के लोगों का भी hit protect हो और जो उनकी employee है उनका hit protect हो मेरी हमेशा ये कोशिश रहती है कि जो सहारा के employee है उनका भी hit होते रहना चाहिए और hit हो जाए निवेशकों के और निवेशक भी ऐसा चाहते हैं तो हमारी बस इतनी ही कोशिश है कि white network की कि प्रधान मंत्री जी और ग्रे मंत्री जी आप अगर चाहेंगे जैसा द्रुप जी ने कहा आज एक राय दी है कल हम फिर आप से बात करेंगे और फिर हम ये message संदेश महुचाने की कोशिश कि कैसे सहरा के निवेशकों का पैसा लोट सकता है और और अबिलम लोट सकता है आज हमारे साथ बने रहने के लिए सुक्रिया धन्यवाद ओलनाथ सब्रुट है करindustrie माश्य हम लुटॵब 1.5 ह। बस बस्तू इन ए刷 बस्त侵 क्वादिन सबांसमार मोश ज ऑ्री रखाष शी न की फिरूटीutetel और टाय स।ो चूट। जट अश्ज एकाट बटाइताना रहन शूआ फारे महाम से बने ग क्यूंद सक्थ